Hi foodies, welcome back to tabbu kitchen corner. आज हम shahi tukda वाली recipe बनाने वाले हैं। वैसे तो दोस्तों इसको बहुत से लोग ब्रेड के साथ भी बनाते हैं, लेकिन इसको मैंने टोस्ट के साथ बनाया है, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। साथ ही साथ हमने कुछ दो से तीन इस चीज़ों का इस्तेमाल किया है, जो कि ईज़िली अपने घर में अवेलेबल हो जाता है। ऐसे ही कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करके हमने आज का shahi tukda वाला recipe बनाया है। उसके लिए सबसे पहले हमने कोई मोटे तले वाला पैन ले लिया है और नॉन स्टिक है, उसको मैंने हीट कर लिया है। उसके बाद उसमें दूध डाला है आधा लीटर। मैंने यहाँ फुल फैट वाला मिल्क इस्तेमाल किया है, अगर वो अवेलेबल ना हो तो जो भी आपके पास हो उसको हम यूज़ करेंगे। वो डालने के बाद में हमें उसको कंटिन्यूसली स्लो फ्लेम पे चलाना है, ताकि वो धीरे धीरे गाढ़ा होते जाए और उस पर आने वाली मलाई को हम इस तरह से साइड से छुड़ाते जाएंगे और उसको उबाल ला लेंगे। और जैसे ही वो उबल जाता है तो उसमें कस्टर्ड पाउडर मिला हुआ दूध हम यहाँ ऐड कर लेंगे। तो कस्टर्ड पाउडर हमने ठंडे दूध में डालना है हमेशा, वरना वो गर्म दूध में डाले तो लम्स बन जाते हैं। और डालने के बाद तुरंत ही जब हम उसको चलाएंगे तो आप कंसिस्टेंसी बहुत ही क्रीमी हो जाती है हमारे मिल्क की, और साथ ही साथ वो थिक होने लगता है तुरंत से। तो वो डालने के बाद में फिर से हमें दो से तीन मिनट इस तरह से उबाल लेते रहना है। उसके बाद केसर वाला दूध डालेंगे हम, जिससे जो हमारी shahi tukda की जो रेच टेस्ट हो जाएगी ना, काफ़ी ज़्यादा रिच होने वाली है। तो ये डालने के बाद में भी हमें हिला लेना है, ताकि जो एक्सेस जो केसर है उसका वो कलर छोड़ते जाए। तो यहाँ हमने इसको अच्छे से उबाल ले लिया है। उसके बाद हम यहाँ शुगर ऐड करेंगे। शुगर यहाँ हमने एक ही स्पून इस्तेमाल किया हुआ है। हाँ, इसके बजाय आप कंडेंस मिल्क भी इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपके पास वो अवेलेबल हो। जब हम कंडेंस मिल्क यूज़ करेंगे तो हम एक्सेस शुगर नहीं डालेंगे कि वो ही ज़्यादा मीठा होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ जो दूध की कंसिस्टेंसी है काफ़ी आधी हो गई है और दूध भी अच्छा खासा गाढ़ा होते गया है। तो अब हम इसको इस तरह से चलाते रहेंगे और अभी इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो इसको हम साइड में रख लेते हैं। अब दूसरा पैन ले लेते हैं। इस तरह से दूसरा पैन ले लेना है। उसमें एक गिलास उतना हम पानी इस्तेमाल करेंगे। यहाँ हम अभी चीनी का सिरप बनाएंगे। उसमें हमने यहाँ आधा कप उतना शुगर इस्तेमाल किया है। उसके बाद इलायची पाउडर डाल लेंगे और इसको एक उबाल आने देंगे। जब भी हमें इसे चाशनी वगैरह नहीं बनाना है, सिर्फ एक लिक्विड वाला शुगर का पानी बनाना है। ये बनने के बाद में जैसे थोड़ा सा ठंडा हो जाता है रूम टेम्परेचर पे, हमने टोस्ट ले लिया है। रस्क वाले टोस्ट जो होते हैं वो इस्तेमाल किए हमने, वो इसमें डालना है और इस तरह से फ्लिप करते जाना है कोई चिमटे के मदद से, और उसको हम बाहर निकाल लेंगे। आप यहाँ जब ब्रेड का इस्तेमाल करेंगे तो ब्रेड को हमें पहले तो तल लेना है, क्योंकि यहाँ जो हमारे टोस्ट होते हैं वो काफ़ी गोल्डन से होते हैं पहले ही और करारे होते हैं, ब्रेड सॉफ्ट होते हैं, इसके लिए उसको तलना ज़रूरी होता है। तो इस तरह से हमने उसको शुगर में डुबाया और जो हमने रबड़ी बनाई थी उसको ठंडे के लिए पहले तो फ्रिज में रख दिया था हमने एक घंटे के लिए। उसके बाद इस तरह से हमारे जो टोस्ट है वो शुगर में से निकालते जाना है और वो रबड़ी में डालते जाना है।
इस तरह डालने के बाद में ऊपर फिर से हम थोड़ी सी रबड़ी डाल लेंगे, जो कि हमने फ्रिज में ठंडी कर कर रखी है। वो ठंडी करना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, तो इस बात का स्पेशली आप ध्यान रखिएगा। इस तरह डालने के बाद में हम इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स का जो भी हमारे पास इजीली ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो घर में, उसको बारीक सा हम उसका क्रश कर लेंगे और इस तरह से उसको सजा देंगे। उसके बाद जो चेरी होती है पान में इस्तेमाल होने वाली टूटी फूटी जिसको बोला जाता है, इस तरह हम उसके ऊपर गार्निश कर लेंगे। तो टोस्ट के ऊपर हमने दोबारा से एक टोस्ट की लेयर रखी है और सेम प्रोसेस के साथ हमने रबड़ी डाली है, उसके बाद में ड्राई फ्रूट्स और फिर उसके बाद टूटी फूटी डालकर इसको सजा दिया है।
दोस्तों recipe कैसी लगी मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
बिल्कुल दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और कमेंट्स करना भी ना भूलिएगा। और अगर हमारे चैनल के प्रति आपके कोई सुझाव हो किसी भी बात को लेकर तो आप हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बता सकते हैं। आपके कमेंट्स का हमें इंतज़ार रहेगा। तो दोस्तों ये shahi tukda वाली recipe मैं अभी आपको थोड़ी सी तोड़ कर बता देती हूँ। जब हम इसको फ्रिज में रख कर खाते हैं तो इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। जो हमने दूध को रबड़ी के फॉर्म में लाया है और जब हम उसको टूटी फूटी वगैरह डालकर सब सर्व करते हैं और स्पेशली जब फ्रिज में से इसको बाहर निकाला जाता है, बहुत ही लाजवाब टेस्ट लेके आता है। जब भी आपके पास कोई मेहमान वगैरह आते हैं तो जब भी आप इसको ट्राई करोगे, यकीन मानिए आपकी तारीफ़ पक्की है। ऐसे ही नई recipe के साथ में नए दिन में लेकर आते रहती हूँ। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नई recipe के साथ में। Thanks for watching guys, bye bye.